आज हम लोगों स्टार्ट करेंगे विनाईल, एलाईल और एराईल कार्वन के बारे में ये चार जो आप सामने देख पारे हैं स्क्रिन पे इन चारों के बारे में वन बाई वन सीखेंगे कि हमारा विनाईल ग्रूप क्या होता है अगर हम से कोई पूछे वाट इस दा इस दा आप से पूछा जाता है या इनको आप कार्वन भी कह सकते हो ऐसे कार्वन होते है जिनको बेंजाईल एराईल और विनाईल कहा जाता है तो यह चारों के वह important है कि जब हम reaction mechanism की बात करते हैं तो यह सब कहीं ने कहीं एक बहुत ही important role play करते हैं उन सभी role में हमें जरूरी है यह जानना कि विनाईल का क्या role है एलाईल का क्या role है एराईल का और बेंजाईल का तो one by one चलिए मैं आपको सिखाता हूं सबसे पहले what is the nature of vinyl group और हम कैसे पहचारेंगे कौन सा carbon vinyl है ठीक है ना तो आएए देखते हैं विनाईल ग्रूप क्या होते हैं और विनाईल ग्रूप को one by one हम लोग study करने वाले हैं तो सबसे पहले देखो बच्चो विनाईल ग्रूप क्या होता है एक ऐसा ग्रूप जिसमें क्या हो एलकीन सिस्टम होता है वो आपका होता है एथीन का होता है ठीक है एथीन में होता है आफ एथीन हैविंग एनी एटम और ग्रूप विल अटैज हैविंग एनी एटम और ग्रूप डायरेक्ली अटैज है ना जिससे क्या होगा कोई ग्रूप और एटम क्या होता है डायरेक् होता है तो हम देखेंगे directly कौन कौन attached हो सकता है one by one तो आईए सबसे पहले देखते हैं हमारे पास जो ये ग्रूप है CH2 हमने लिखा नापको कि यह आपका होगा अईटिर बोलते हैं आप यह देखते हैं अगर हमारे पास इंकर पास वेटम जोड़ेगा तो उसका नाम इसी के रिस्पेक्त में विनायल कहलाएगा ठीक है तो आएए देखते हैं अगर हमारे पास माल लेते हैं, कोई क्लोरीन है, है ना क्लोरीन, वो डारेक्ट जाके इसी कार्बन पर जुड जाए इस पर, तो इसका नाम हो जाएगा Vinyl Chloride, इस विनाईल Chloride, ये विनाईल Chloride के नाम से बच्चो जाना जाएगा, और हम सबने पढ़ा था, अगर विनाईल PVC बोले तो poly-vinyl chloride एक polymer है तो आपका vinyl chloride से बनता है तो आपको vinyl group का आना कितना जरूरी है आप समझ रहे हो देखा आपने कितना important है vinyl group इसके अलावा एक और example मैं आपको देता हूं CH2 double bond CH और CN This is known as vinyl cyanide क्या बोलते इसको vinyl cyanide कहते हैं और commonly Vinyl Cyanate का जो नाम है, आप सबने सुना होगा, Acrylonitrile, इसका common name क्या Acrylonitrile, है ना? अब Acrylonitrile को अगर हम Polymerize कर देते हैं, तो आप सबने Polymer पढ़ा होगा, Acrylonitrile के Polymerization से क्या हो जाता है? पैन बनता है, PAN, PAN बोले तो Polyacrylonitrile, इस Polymer is known as Polyacrylonitrile, आप देखरों, Vinyl Group कितना important होता जा रहा है? मतलब यह सभी Polymer के केस में बनते हैं, Polyacrylonitrile बनता है, तो ऐसे बहुत सारे ऐसे Group है, जहां पर हमको यह Compound मिलेगा, एक और Eldehyde है, देखो देखो देखान से, यह, इसको अगर हम Normal Eldehyde के टर्में करें तो Vinyl Eldehyde बोला जाएगा, पट common name इसका कुछ और ही है, इसको Vinyl Elde जाना जाता है, इसका जो नेचर है जाने जाने का वो है, एक्रोलीन, इस इज अल्सो नोन एज एक्रोलीन, यह नाम याद रखिएगा सभी लोग, एक्रोलीन बहुत ही Foul Smelling compound होता है, Foul का मतलब गंदा, गंदा मैकने वाला, इस इस इज वेरी Foul Smelling compound है, तो एक्रोलीन बनत जो तरीका है, आप सबने गलिसराल का नाम सुना होगा, जब गलिसराल पर हम लोग एड कर जाता है, K-H-S-O-4, जैसे मालों यहाँ पर गलिसराल है, ठीक है, गलिसराल, और गलिसराल पर अगर आपने डाल दिया, K-H-S-O-4, डिहाइड्रेसन हो जाता है, K-H-S-O-4, तो दिहाइड्रेशन करके ही बनाता है एक्रोलीन जिसके पास बहुत ही गंदा महक होता है तो आपका यह विनाइल गुरूप हो गया तो आप विनाइल गुरूप पहचान रहे होगा विनाइल गुरूप अगर डाइरेक्ट स्पी तू कार्बन से जुड़ जाएगा कोई एटम गुरूप तो इसको विनाइल बॉलेंगे जैसे यह जूड़ गया तो विनाइल गूरूप है तो विनाइल बोलेंगे अगर हमारा दारेक्ट इससे जूड़ गया ध्यान दीजिएगा यह जल इससे जाकर को फॉंक्शनल ग्रूप जुड़ गया एन ज्ली और यह दिलाइक सिधा आपको समझ बाना चाहिए कि जब एलकीन के SP2 कार्बन पर डारेक्ट जाके कोई अमीन एलकोहल या हैलाइड जुड़ जाए यह हैलाइड हो गया ओएच हो गया देन दीजार नो नैज विनाइल ग्रूप ठीक है ना विनाइल ग्रूप कहा जाएंगा अगर अमीन है तो विनाइल आमीन कहलाता अगर क्लॉराइड होता तो विनाइल क्लॉराइड कहलाता अगर आपका OH है तो विनाइल एलकोहल कहलाता तो डिपेंड करता कि कौन सा ग्रूप है इस इस कॉल्ड विनाइल ग्रूप अब आपके एक इंपोर्टेंट नोट बताता हूं इस नोट को जरा ध्यान रखिएगा क्योंकि विनाइल ग्रूप में आपका जो ग्रूप और एटम जूड़ा है वो डाइरेक्ट इसको मैं फिर से बनाओ इट गेन ए पार्सियल डवल बॉन करेक्टर देखे कैसे यह बन जाएगा सिएच सिएच टू माइनस यह सिएच और यहां पर डवल बॉन सियल प्लस यह स्ट्रक्चर बनेगा अब इस स्ट्रक्चर को क्या करना है अगर हम इसका रजुनेंस हाइब्र अगर यही अमीन होता तो अमीन भी करन्युगेशन में आ जाता है तो आपको Genesis сिए रखना है कि partial double bond character जिसमें आएगा वो bond ज्यादा मजबूत होता है तो जिनमें partial double bond character आया वो क्या हो जाएंगे ज्यादा मजबूत और जो ज्यादा मजबूत होते उनको तोड़ना क्या है आसान नहीं होता है तो मैं आपको note में यही लिखवाने वाला हूं कि जितने भी vinyl halides हैं they don't undergo nucleophilic substitution by SN1 और SN2 mechanism ठीक है ना तो vinyl halide does not form product do not form ठीक है do not form product via substitution product via substitution यह substitution से product नहीं बनाता है because of because of conjugation between किसके किसके बिट्वीन कार्बन कार्बन डबल बॉन एंड लोन पेर आफ क्लोरीनेटर तो conjugation की वज़ा से क्या होता है इन दोनों के बीच में partial डबल बॉन करेक्टर आ जाता है और जब partial double बॉन करेक्टर आ जाएगा बच्चो तो उसको तोड़ना क्या होता है डिफिकल्ट तोड़ना क्या हो जाता है डिफिकल्ट इसी वज़े से क्या होगा यहां पे substitution नहीं होगा यह बहुत ही आसानी साब को समझ में आ जाना चाहिए ऐसे दूसरा यहां पे point हमारे पास फिर एक आता है कि विनाईल अमीन बहुत कम basic होते है ठीक है ना विनाईल अमीन सार लेस बेसिक देन अलकाईल अमीन रिजन क्या है लेस बेसिक देन अलकाईल अमीन अलकाईल का मतलब होता है बस CH3 CH3 ऐसे जूड़ता चला है अलकाईल अमीन जिसमें CH3 CH2 CH2 होता है उनको बोलते हैं क्यों तो पहले आईए देखते हैं रीजन बनाने से पहले विनाईल अमीन है क्या यह हमारा जो compound आप देख रहे हो इस compound is known as Vinyl Amine और इसका पास यह lone pair है और अगर हम अलकाईल अमीन की बात करेंगे बच्चों तो CH3 CH2 और NH2 ग्रूप इस इस कॉल्ड विनाईल अमीन इसको लोग सॉरी अलकाईल अमीन यह आपका क्या हो गया अलकाईल अमीन सिंपल अलकाईल अमीन दीजार अलकाईल अमीन और यह क इसका लोन पेर कंजूगेशन में है है ना जबकि इसका लोन पेर कंजूगेशन में नहीं है यह फ्री है फ्री है तो अगर कोई लोन पेर फ्री होता है तो हम उसको आसानी से किसी को डोनेट कर सकते हैं दे सकते हैं और जो इस पिसी लोन पेर डोनेट करते हैं वही बेस होत तो अमीन्स क्या होते हैं, लोन पेर डोनर होते हैं, अमीन्स होते हैं, लोन पेर डोनर, लोन पेर डोनर तो हम सब को पता है, कि जो लोन पेर डोनेट करेगा वो अच्छा बेस होगा, जो नहीं करेगा वो खराब बेस, तो जिसके पास देने के लिए अवलेबल है वो अच्छ तो यह अपका क्या हो जाएगा? वुद यह अच्छा बेस हो गया क्योंकि आसानी से डुनेट कर पाएगा और यह बूरा हो जाएगा यह बैड Mark यह पूर बेसिक क्योंकि इसका लोन पर किसी को देने के लिए अवलेबल नहीं है या अपना internally conjugation कर ले रहा जिसके वज़े से इसको दिक्कत होगा donate नहीं कर पाएगा तो यह कहानी थी अभी आपने देखा vinyl group की now we will move towards the aryl group vinyl के साथ-साथ aryl भी देख लेते हैं उसका भी same है aryl group बस difference क्या है कि aryl group में कोई भी group और atom सीधे बेंजीन पर जूड़ता है जो की sp2 hybrid होता है उपर पर sp2 ही था पर वो बेंजीन नहीं था ठीक है ना when any group or atom when any group or atom one minute any group or atom directly attached to benzene ring सीधा attach हो जाना चाहिए directly attached with benzene ring benzene ring ऐसे group और atom को हम क्या बोलते है aryl group बोलते है ठीक है ऐसे group और atom क्या कहलाते है aryl group कहलाते है तो ठीक है देखते है जैसे आपका benzene है देखो बच्चो यह आपका benzene है benzene के सभी carbonate sp2 होते है आपको यह पता होना चाहिए मैं पढ़ाया भी हूँ all carbon star sp2 all carbon sp2 तो यह भी sp2 ही है तो अगर इस ring पर ले जाए किसी group को इसको हम लोग aryl बोलते है इसको pH से represent करा जाता है कहीं भी pH होगा मतलब पूरा benzene ring यह से ले जाके बना देना उस पर ठीक है pH का मतलब भी होता है benzene का ring benzene ring फर्म कर दिया है तो pH कहलाएगा तो अब देखते इसके आगे क्या क्याची होने वाली है अब अगर हम इस पर किसी atom या group को attach करें बच्चो किसी atom या group को तो कहलाएगा aryl का मतलब होता है benzene ring पर direct attach aryl chloride अगर मैं यही पर OH लगा तो phenol commonly बोलते हैं बड़ उसको aryl alcohol कहा जाएगा ठीक है न, aryl alcohol aniline बन जाएगा तो aryl amine कहा जाएगा this is also known as aryl amine इसको अब लोग क्या बोलते है aryl amine तो simple system में बात यह है कि जब halogen direct attach हो जाएगा किस से इसी benzene ring से तो उसकों लोग क्या बोलते है aryl aryl का मतलब simple simple क्या हो गया जब directly attach हो भी थे ring तो उसकों लोग aryl बोलते है ठीक है तो I hope कि यह बात आपको समझ में आ रहा होगा यहां तक समझ में आ गया होगा कि aryl group क्या होता है और vinyl group क्या होता है ठीक है अब आगे बढ़ते है जैसे कुछ भी लगा हो आपका benzene ring पर तो aryl क्या लाएगा ठीक है benzene ring पर सीधे जोड़ा होगा तब next हमारा जो topic है वो है allyl group है न allylic group अब देखना है कि allylic group क्या होते है ठीक है और ये कैसे काम करते allylic group अगर है तो कैसे work करने वाला है one by one हम लोग देखेंगे कि allylic group की functioning क्या होती है और allylic group कैसे function perform करता है तो चलिए देखते हैं जो allylic group होता है उसके लिए simple कुछ नहीं है आप एक vinyl से direct attach कर देते हो sp3 carbon ठीक है ये carbon कैसा है देखो जर अध्यान से इस carbon को देखो सभी लोग तो आपको पता चलेगा ये carbon sp3 है क्योंकि इसके पास कोई pi bond नहीं है तो जो carbon sp3 है और किस से जुड़ा हो विनाइल ग्रूप से है ना इसको एलाइलिक कारबन और अगर एलाइलिक कारबन पर कोई ग्रूप और एटा मटाइच होग बच्चों तो उसको लोग क्या नाम देंगे उसको एलाइलिक फॉंक्शन ग्रूप भी कहा जाएगा एकजामपल देखें और C-L होता तो विनाइल ग्रूप को क्या बोला जाएगा अब एलाइल एलकोहल एलाइल अमीन और एलाइल कलोराइड कहला तो यह डिपेंड करता है कि इस SP3 कारबन पर कौन जोड़ा तो ध्यान आपको क्या रखना है कि इस ईलाइल ग्रूप के साथ जो है SP3 कारबन वो सीध है वीनाइल ग्रूप पर अटाइच होता है मतलब जो भी ग्रूप और एटम होंगे वो SP3 कारबन पर टाइच होंगे ना कि SP2 पर कूकि SP2 पे टाज हो तो हम सबको पता है पर पुराना वाला हो जाएगा और पुराना वाला क्या था विनायल था to Vinyl हमें बनाना नहीं है हमको तो बनानाaining Then examine derive आप केले escr lotta अब बता है किइसमें कितने विनायली कारबन तो आप देखोगे थी component तो यहां पर टोटल एलाइली कार्बन के संख्या दो है तो यह पहचानना पड़ेगा नेक्स देखिए एक और स्टॉक्चर में बना रहा हूं आपको इसमें बताना यह है ं इसमें कितने एलाइली कार्बन प्रजेंट है बस सिप्ना बताना है तो आफ सब्सक्र Сп2 को यह SP2, यह SP2, है ना, फिर यह SP2 और यह SP2, तो SP2 स अटैज पहला यह कारवन, दूसरा, यह कारवन, तीसरा, यह चोथा, यह पांचवा, यह छठा, यह सातवा यह, हम सब को इसलिए लिये हैं, क्योंकि SP2 से direct attach है, देखो, यह देखें, direct attach, यह देखा जाए, direct attach, यह दोनों द तो एलाइली का आपको मिलेगा साथ इसमें एलाइली ग्रूप कितने थे सेवन थे ठीक है ना सेवन एलाइली ग्रूप प्रजेंट थे ठीक है अगरा एक्जामपल देखिए इसमें अगरा आपसे पूछे नंबर आफ विनाइल ग्रूप कितने है नंबर आफ विनाइल ग्रूप दोनों बताना है एलाइल एंड विनाइल दोनों बताना है एलाइल एंड विनाइल कितने कितने है सबी लोग जल्दी से कमेंट सेक्षन में कमेंट मारो तो देखते हैं कौन-कौन बता पाता हाव मैंनी विनाइल एंड हाव मैंनी एलाइल तो पहले मैं विनाइल बताऊंगा कलू कारबन से ठीक है ना विनाइल काले कारबन से गोला क तो आप सभी लोग बतागे, ग्रिन ओल्ले से एलाइलिक कौन-कौन है, है न? फोर्थ वन इस बेंजाइलिक ग्रूप नव वाट इज बेंजाइलिक तो सबसे आसान है समझना बेंजाइलिक कार्बन एराइल हो गया बेंजाइल अब देखिएगा बेंजाइल में क्या होता है जब किसी रिंग से बेंजीन रिंग से देखिए दियान से बेंजीन रिंग से कार्बन SP3 कार्बन सीधे जुड़ा हो है ना ये कार्बन जो सीधे जुड़ा है इस कार्बन इस नोन एज बेंजाइल कार्बन क्योंकि वो बेंजीन से डारेक जुड़ा है बेंजाइल कार्बन यही कहलाएगा तो benzyli group क्या होते हैं? एक ऐसा SP3 carbon जो benzene से सीधे जुड़ा हो बट SP3 होना must है तो एक ऐसा carbon जो benzene से सीधे जुड़ा हो और SP3 hybrid हो उसको बोलते हैं benzyli carbon अब अगर हम यहाँ पर कुछ लगाते चले जाएंगा तो उसका नाम benzyli के रूप में रखते चले जाएंगे ठीक है? जैसे यह अगर CL लगा दिया तो benzyl chloride OH लगा दिया तो benzyl alcohol NH2 लगा दिया तो benzyl amine ऐसे product बनता है ऐसे product के नाम लिखे जाते हैं तो यह पूरा group आपको क्या हो गया? Benzyl उसके बाद CL लगा है तो chloride लिखिए OH लगा है तो अगर OH लगा है chloride के जाएंगे OH लगा है तो alcohol लिखेंगे benzyl alcohol और अगर NH2 लगा है बच्चो तो इसको benzyl amine बोला जाएगा benzyl amine तो यह आपका benzyl group होता है जो कि बहुत सरल होता है पस benzyn से carbon क्या होना चाहिए sp3 carbon डारेक्ट अटच होना चाहिए ठीक है ना यहाँ पे लिख सकते हो when when an sp3 carbon sp3 carbon direct attached with benzyn ring direct attached with benzyn ring उसको हम लोग क्या बोलते हैं that ring is known as benzylic ring तो हमारा बेंजालिक देख कितना असानी से बन गए यह आपका बेंजालिक है बेरी सिंपल तो हमारे पास चारों कारवन था जिसको मैंने आज आपको कम्प्लीट करा दिया यह हमारा पूरा कम्प्लीट आज के लेक्छर है जिसमें आपने सीखा अब कल के लेक्छर मैं आपको इसके अप्लीकेशन सिखाऊंगा कि इनका अप्लीकेशन हम कैसे कर सकते हैं ठीक है तो आज की सवा यहीं संपन होती अगली सवा में कल फिर मुलाकात होगे तब तक टाटा बाए बाए